नमस्कार, अगर आप गंगा की beanie wool खरीदने के लिए सोच रहे हैं तो ये review वीडियो आपके लिए है। गंगा की जो ये beanie wool है, ये मिक्स्ड ब्लेंड wool है, 90% acrylic and 10% wool. ये 80 ग्राम्स का बॉल है और इसकी Yardage है 88 मीटर्स। इसे मैंने कुछ महीने पहले magic needles online store से लिया था और ये मुझे 105 रुपीज़ में मिला था। वैसे इसकी ओरिजिनल Price 115 rupees है। ये Weight 5 बल्कि yarn में आता है और ये एक काफ़ी सॉफ्ट और बढ़िया सी yarn है और इसमें रेशे का इशू भी बहुत कम है, जितना कि आपको बाकी वूल्स में मिलता है उससे है, लेकिन बहुत ही कम है और थोड़ी प्रीमियम बल्कि Weight yarn है ये एंड बहुत ही लाइट Weight भी लग रही है। ये इस तरह के मिक्स शेड्स में ही आते हैं, बहुत सारे शेड्स हैं, अब काफ़ी सारे online स्टोर्स पे मिलता है, आप देख सकते हैं। Size Information की बात करें तो ये मैंने 12 टर्न्स लिए हैं और ये वन एंड हाफ इंचेस हैं। इन सेंटीमीटर्स ये 3.75 हैं। Crochet हुक आप इसके लिए 5.5 से लेके 6.5 mm तक की यूज़ कर सकते हैं। सेम knitting नीडल्स भी 5.5 से लेके 6.5, ये मोटी नीडल्स 3 नंबर से लेके 5 नंबर तक। इसमें इन्होंने Swatch Information भी दिया हुआ है, तो अगर आप knitting नीडल ले रहे हैं और आपने 6 mm की knitting नीडल ली है, यानी कि 4 नंबर की, और आप लेंगे 12 स्टिचेस और 17 रोज़, तो आपको 10 सेंटीमीटर इंटू 10 सेंटीमीटर में का स्क्वायर मिलेगा। Crochet हुक में अगर आप 6.5 mm का crochet हुक लेंगे और आप 10 स्टिचेस डालेंगे सिंगल crochet के और आप 11 रोज़ बनाएंगे तो जो आपको 10 बाय 10 सेंटीमीटर्स का सैम्पल स्वॉच मिलेगा। इससे आप आइडिया लगा सकते हैं कि आपको कितनी wool चाहिए होगी। ये बहुत ही बढ़िया और प्यारी सी wool है और इसका नाम beanie है, तो जाहिर सी बात है कि इससे आप it's appropriate wool to make beanie caps and मैंने भी इसको एक अपने लिए एक beanie बनाने के लिए ही लिया है। वैसे आप इससे चाहें तो, तो मफलर्स, कैप्स, बीनीज, शॉल्स और चंकी स्वेटर्स भी बना सकते हैं। I think बहुत ही बढ़िया रहेंगे। And I hope you find it useful. Thank you.